नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? टीना डाबी जो कि जैसलमेर की डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हैं, इनके अगेंस्ट ऑनलाइन ट्विटर के ऊपर थोड़ा backlash देखने को मिल रहा है। थोड़ा लोग यहाँ पे इनको खरी खोटी सुना रहे हैं। रीजन बीइंग ये है कि जैसलमेर के अंदर पाकिस्तानी हिंदू माइग्रेंट्स की जो इलीगल सेटलमेंट्स थे उनको इन्होंने क्लियर करवा दिया। लगभग 50 झुग्गी झोपड़ियों को इन्होंने रेज करवा दिया। तो इंक्रोचमेंट के रिस्पेक्ट में यहाँ पे क्या-क्या लीगल प्रोविजंस हैं, section 441 of the Indian Penal Code, section 447 of the Indian Penal Code, encroachments हटाने की अथॉरिटी किसके पास है, ओवरऑल ग्राउंड लेवल पे काम किस हिसाब से होता है, राजस्थान की बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स में ये जो पाकिस्तानी हिंदू माइग्रेंट्स किस क्वांटिटी में आके बैठे हैं उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो बहुत सी चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन जानने को मिलेगी। थोड़ी इस पर्टिकुलर न्यूज़ को लेके पॉलिटिक्स भी शुरू हो गई है राजस्थान के अंदर। आपको पता है राजस्थान के अंदर इस समय पे कांग्रेस की सरकार है अशोक गहलोत साहब के अंदर, और अपोजिशन में है बीजेपी। तो बीजेपी यहाँ पे राजस्थान की कांग्रेस सरकार के ऊपर इल्जाम लगा रही है कि यहाँ पे पाकिस्तानी हिंदू माइग्रेंट्स की झुग्गी झोपड़ियां तोड़ के आप अपीजमेंट की पॉलिटिक्स कर रहे हो, कांग्रेस की सरकार कुछ और बोलती है। तो ये पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स यहाँ पे होती रहती है। अब अगर आप पाकिस्तानी हिंदू माइग्रेंट्स की बात करो दोस्तों, तो ये जो राजस्थान की बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स हैं दोस्तों, यहाँ पे कौन-कौन सी बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट्स आपको नजर आ रही हैं? तो श्री गंगानगर बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट नजर आ रही है आपको, राजस्थान की बीकानेर नजर आ रही है, जैसलमेर नजर आ रही है और बाड़मेर नजर आ रही है। तो बड़ी तादाद में इन पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट्स में पाकिस्तानी हिंदू माइग्रेंट सेटल हो रखे हैं। एक बहुत बड़ा तबका जोधपुर के अंडर भी सेटल हो रखा है। जोधपुर टेक्निकली एक बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट तो नहीं है, बट ऑब्वियसली बात है बॉर्डर के बहुत पास है। तो बड़े तादाद में जो पाकिस्तानी साइड से राजस्थान के अंदर एंट्री मार रहे हैं वो जोधपुर में भी सेटल्ड है। एक कंजर्वेटिव एस्टिमेट देखा जाए तो तीस हजार पाकिस्तानी हिंदू इमिग्रेंट्स तो जोधपुर के अंदर ही हैं, लगभग आठ हज़ार यहाँ पे बच्चे हैं। और ओवरऑल ये जो लोग पाकिस्तान के साइड से इंडिया के अंदर आते हैं इनको कुछ और प्रॉब्लम्स भी फेल करनी, फेस करनी पड़ती हैं। डिस्क्रिमिनेशन होता है वो एक अलग बात है। इनको हिंदी नहीं आती है। पाकिस्तान के स्कूलों में वैसे तो ज़्यादातर पढ़े नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर सिंधी या उर्दू भाषा इस्तेमाल की जाती है। तो इनकी जो पढ़ाई लिखाई है वो सिंधी उर्दू में है। और ओवरऑल भले ही उर्दू आपको बोलने में हिंदी जैसी लगे, लेकिन उसकी जो राइटिंग स्क्रिप्ट है वो बिल्कुल अलग है। तो इनको हिंदी फिर नए सिरे से सीखनी पड़नी पड़ती है। तो ओवरऑल ये जो एजुकेशनल बर्डन है ये एक एक्स्ट्रा निकल के आ जाता है। प्लस कोई permanent settlement in particular Pakistani Hindu migrants के पास है नहीं, तो इलीगल हट्स, झुकी झोपड़ियां, स्लम्स बना के ओवरऑल अलग अलग आइसोलेटेड पॉकेट्स में इन्होंने अपने आप को सेटल कर रखा है। अभी कुछ दिन पहले न्यूज़ निकल के आई थी कि जोधपुर के अंदर से भी एक ऐसे इलीगल सेटलमेंट को रेज किया गया था, और यही चीज़ हुई है यहाँ पे जैसलमेर के अंदर। इस समय पे जैसलमेर की डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है टीना डाबी, और टीना डाबी ऑब्वियसली बात है अपने यूपीएससी एग्जाम में टॉप करने के चलते काफ़ी फेमस रही है पिछले कुछ सालों में। तो यहाँ पे चूंकि ऑर्डर इनके द्वारा पास किया गया था तो ये चीज़ काफ़ी न्यूज़ में आ गई टीना डाबी के नाम को लेके। लेकिन मैं बता दूं, जब भी इस प्रकार की कोई न्यूज़ होती है ना इंक्रोचमेंट वगैरह हटाने की, तो ये डिसीजन बहुत हद तक पॉलिटिकल होता है। एग्जीक्यूटिव्स तो ग्राउंड लेवल पर बस उसको इंप्लीमेंट कर रहे होते हैं।
और इंक्रोचमेंट हटाने की बात की जाए, देखिए इंक्रोचमेंट, ट्रेसपासिंग, ये कुछ ऐसे शब्द होते हैं। ट्रेसपासिंग का मतलब क्या होता है कि फॉर एग्जांपल किसी दूसरे पर्टिकुलर इंडिविजुअल की प्रॉपर्टी में आप चले जाओ और ओवरऑल उसकी मर्जी के बजाय जाके कुछ काम करो, तो इसको आप बोल सकते हो ट्रेसपासिंग। इंक्रोचमेंट में क्या होता है कि आप किसी पर्टिकुलर दूसरे की ज़मीन पे जाके अवैध कब्जा करने लगो, वहाँ पे लगातार अपना घर बनवाने लगो ज़बरदस्ती। फॉर एग्जांपल मान लो मेरा या आपका कोई गांव में खेत है और वहाँ पे कोई दूसरा तीसरा ही बंदा आके कुछ अपना कंस्ट्रक्शन करने लग रहा है, तो इसको आप बोलते हो इंक्रोचमेंट। तो बेसिकली इंक्रोचमेंट को टैकल करने के लिए इंडियन पीनल कोड में लॉज अवेलेबल है। For example section 441 of the Indian Penal Code, यहाँ पे क्रिमिनल ट्रेसपासिंग की बात की जा रही है। Whoever enters upon into property in the possession of another with intent to commit an offense or to intimidate, insult or annoy any person in the possession of such property or having lawfully entered into or upon such property unlawfully remains there with intent thereby to intimidate, insult or annoy such person. Article 440, sorry, section 447 of the Indian Penal Code की बात की जाए, पनिशमेंट ऑफ क्रिमिनल ट्रेसपासिंग। तो पनिशमेंट ऑफ क्रिमिनल ट्रेसपासिंग में जेल की सजा हो सकती है तीन महीने तक की और पाँच सौ रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। देखिए क्रिमिनल ट्रेसपासिंग के जो नियम कानून लगाए गए थे पहले के ज़मानों में, किसानों की ज़मीनें हड़प लेते थे बड़े बड़े ज़मींदार, तो इस कंटेक्स्ट में बनाया गया था। अब ऑब्वियस सी बात है, ये जो पाकिस्तानी हिंदू इमिग्रेंट्स इंडिया के अंदर एंट्री मार रहे हैं, ये क्या ही किसी को धमकाएंगे, क्या ही किसी को भड़काएंगे, ये खुद वल्नरेबल लॉट को बिलोंग करते हैं। बट टीना डाबी ने यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया है कि भाई देखिए लोकल्स यहाँ पे कंप्लेन कर रहे थे। जी हाँ, लोकल पीपल ने यहाँ पे कंप्लेन की है कि ये पाकिस्तानी हिंदू माइग्रेंट्स उस पर्टिकुलर जमीन पे सेटल हो रहे थे जो कि अर्बन इंप्रूवमेंट ट्रस्ट को बिलोंग करती है, और ये अर्बन इंप्रूवमेंट ट्रस्ट आता है राज्य की सरकार के अंदर। तो बेसिकली राज्य की सरकार की ओनरशिप वाली जमीन के अंदर ये लोग अपने आप को सेटल डाउन कर रहे थे। इसके चलते टेक्निकली राज्य की सरकार ने यहाँ पे ऑर्डर पारित करके इनके इंक्रोचमेंट्स को नीचे गिरा दिया। वैसे देखा जाए दोस्तों तो इंक्रोचमेंट से रिलेटेड खबर अक्सर कर सुनने में आती है। फॉर एग्जांपल रेलवेज की जमीन पे इंक्रोचमेंट हो गया, झुग्गी झोपड़ियां बन गई। ओवरऑल म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन या म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंदर आने वाली जमीन के ऊपर इंक्रोचमेंट हो गया। वो इलाका जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंदर नहीं आता है, राज्य की सरकार की ओनरशिप के अंदर आता है, वहां पे इंक्रोचमेंट हो गया। तो इंक्रोचमेंट बहुत अलग अलग प्रकार का होता है। किसी के प्राइवेट लैंड पे आपने इंक्रोचमेंट कर दिया तो वो पर्टिकुलर केस को लेकर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास चला गया, वहां पे राहत नहीं मिली तो राज्य की हाई कोर्ट में चला गया। तो इंक्रोचमेंट्स बहुत प्रकार के होते हैं और इंक्रोचमेंट्स के ऑर्डर ओवरऑल वो जमीन जिसको बिलोंग करती है उस हिसाब से डिसाइड होता है कि कौन इशू करने वाला है। रेलवे के केस में रेलवे का कोई अधिकारी इंक्रोचमेंट के ऑर्डर को रेज करने के इंस्ट्रक्शंस देगा। मुंबई के अंदर बीएमसी के अंदर जितना इलाका आता है बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन देगा। जहां पे म्यूनिसिपैलिटी का डोमेन नहीं है वहां पे राज्य की सरकार का टॉप एग्जीक्यूटिव ऑफिसर देगा, जो कि यहाँ पे टीना डाबी है। एक और यहाँ पे लॉजिक बताया जा रहा है, ओवरऑल ये जो पर्टिकुलर इलाका है जहाँ पे ये जो इलीगल सेटलमेंट्स थे इनको रेज किया गया, ये अमर सागर इलाका है और वहाँ पे बहुत बड़ा सा तालाब है। ये जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से चार किलोमीटर दूर है। तो ओवरऑल तालाब के एंट्री पॉइंट पे जो पानी का फ्लो है उसको भी इलीगल सेटलमेंट्स ब्लॉक कर रहे थे, इसलिए भी यहाँ पे इलीगल सेटलमेंट्स को तोड़ना जरूरी था, क्योंकि लॉन्गर टर्म में उस पर्टिकुलर तालाब के रिप्लेनिशमेंट पे इंपैक्ट आ सकता था। तो भाई ठीक है, अब ओवरऑल यहाँ पे ये इलीगल टेनमेंट्स तो तोड़ दिए गए, तो जो लोग यहाँ पे रहते हैं उनका क्या होगा? तो अभी के लिए जो जैसलमेर की डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है टीना डाबी, इन्होंने ये क्लैरिफाई किया है कि देखिए राज्य की सरकार की तरफ से ओवरऑल ऑफिशियली कहीं डिस्प्लेस करने का ऑर्डर नहीं आया है, तो टेम्परेरी नाइट शेल्टर्स में हम इनको अकोमोडेट कर सकते हैं। तो टेम्परेरी नाइट शेल्टर्स में ये लोग जाके रह सकते हैं, वहां पे इनके खाने पीने का इंतजाम कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन ये नहीं है। लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन ये है कि केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार मिलके जब तक इन पाकिस्तानी हिंदू माइग्रेंट्स को सिटीजनशिप नहीं देते, और सिटीजनशिप का मुद्दा इतना आसानी से सॉल्व होने वाला है नहीं। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के ऊपर कितना बवाल हुआ है ये आपको पता है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट नियम कानून जरूर बन चुका है, पर उसको इंप्लीमेंट करने के लिए ग्राउंड लेवल पर रूल्स नहीं बनाए गए, और जब तक ये रूल्स नहीं बनाए जाएंगे तब तक ओवरऑल सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का बेनिफिट भी इन पाकिस्तानी हिंदू माइग्रेंट्स को नहीं मिल सकता। और उसमें काफ़ी हद तक पॉलिटिक्स इन्वॉल्व है, तो वो रूल्स तो कब बनेंगे भगवान मालिक है। तो आइसोलेटेड पॉकेट्स में ये जो पर्टिकुलर पाकिस्तानी हिंदू माइग्रेंट्स रह रहे हैं, जब तक इनको सिटीजनशिप नहीं दी जाती तब तक बेहतर यह रहेगा कि केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार मिलकर प्रॉपर यहाँ पर रिफ्यूजी इनक्लेव्स को डेजिग्नेट करें। इन पर्टिकुलर रिफ्यूजी इनक्लेव्स के लिए जमीन केंद्र की सरकार भी दे सकती है, राज्य की सरकार भी दे सकती है, और ये रिफ्यूजी इनक्लेव्स अलग अलग प्रकार के हो सकते हैं। कोई पुराना स्कूल था, अभी उस स्कूल में कोई नहीं आता, बिल्डिंग खाली पड़ी है तो उसको रिफ्यूजी इनक्लेव बना दिया। कोई बहुत बड़ा ऑडिटोरियम हॉल था, यूज नहीं हो रहा, उसको रिफ्यूजी इनक्लेव बना दिया। तो कोई बड़ा सा इलाका जहां पे साइजेबल अमाउंट ऑफ आबादी को अकोमोडेट किया जा सके उसको रिफ्यूजी इनक्लेव बनाया जा सकता है। तो टेक्निकली लैंड की ओनरशिप रिफ्यूजी इनक्लेव के हिसाब से होगी। ओवरऑल उस पर्टिकुलर लैंड को कोई इंक्रोच, मतलब वहां पे कोई रेस बुलडोजर वगैरह नहीं चला सकता। लेकिन इस प्रकार के रिफ्यूजी इनक्लेव्स को बनाने के लिए केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार के बीच में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। अब राजस्थान के अंदर राज्य की सरकार दूसरी पार्टी की है, केंद्र में सरकार दूसरी पार्टी की है, तो कभी-कभी डिसेंशन के चलते भी ओवरऑल इन स्टेप्स पे जो एक्शन है थोड़ा लेट हो जाता है। तो I hope यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ यूजफुल जानने को मिला हो दोस्तों। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दे के जाइएगा। आपका इस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में कोई राय है, कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है तो ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा लोग साथ वीडियो को लाइक और शेयर करिए दोस्तों। मेरी ऐप Harshit Dwivedi Education को डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पे एनसीईआरटी से रिलेटेड मैं कुछ नए कोर्स लॉन्च करने वाला हूँ। Have a great day friends, पढ़ते लिखते रहिए।